Hello friends, welcome to crazy GK trick. मैं गौरव आप सभी का यहाँ पर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज से हम क्रेजी जीके ट्रिक के चैनल पर रीजनिंग की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम सभी टॉपिक्स को एक एक करके अच्छे से कवर करेंगे विथ प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ में। बेसिक कंसेप्ट भी होंगे और प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी होंगे। यदि दोस्तों आप इन वीडियोस का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो क्रेजी जीके ट्रिक के एप्लीकेशन पर चले जाइए, वहां पर आपको ऑप्शन में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आइए बात कर लेते हैं सीरीज की हमारी। दोस्तों, हमारी रीजनिंग के सीरीज में ये सभी टॉपिक्स को हम कवर करेंगे, जिसमें आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लॉक चैप्टर से। क्लॉक चैप्टर के एक दो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कौन कौन से एग्जाम में दोस्तों, एसएससी में देख लीजिए, SSC CGL, SSC ten plus two, MTS, NTPC में पूछा जाता है, रेलवे में, ठीक है, पटवारी में, बीएड, और इसके अलावा जो हमारी कांस्टेबल, जेल प्रहरी, अदर एग्जाम जो होती हैं स्टेट की, उनमें भी इसके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ से हमारा ये पहला जो वीडियो है ये कंसेप्ट वीडियो है, और उसके बाद में फिर हम प्रैक्टिस सेशन पे आएंगे। दोस्तों, हर चैप्टर में हम पहले कंसेप्ट क्लियर करेंगे, उसके बाद में फिर क्वेश्चंस पे आएंगे। तो यहाँ से आप रीजनिंग के सभी चैप्टर्स को ध्यान से देखिएगा। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लॉक। आज हमारा पहला लेक्चर है इसमें। चलिए शुरू करते हैं क्लॉक को। यहाँ पर दोस्तों हम आठ टाइप के कंसेप्ट पढ़ेंगे, ठीक है, जैसे कि सबसे पहले दर्पण प्रतिबिंब, मिरर इमेज, फिर वाटर इमेज, जल प्रतिबिंब, फिर फाइंड द एंगल, कोण ज्ञात करना, एक्सटर्नल एंगल, बाह्य कोण, ओवरलैप, संपाती या इसे जीरो डिग्री भी कहा जाता है, परपेंडिकुलर, लंबवत या इसे 90 डिग्री भी कहा जाता है, अपोजिट डायरेक्शन, विपरीत दिशा या इसे 180 डिग्री भी कहा जाता है, और घड़ियों का तेज और धीमा होना, हम इसे भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इन सभी कंसेप्ट, ये आठों के आठों कंसेप्ट की मैं आपको शॉर्ट ट्रिक्स देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को आप ध्यान से देखिए, पूरे वीडियो को आप पूरा देखिए। चलिए हमारे पहले कंसेप्ट पर चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पहला कंसेप्ट है दर्पण प्रतिबिंब, मिरर इमेज। मिरर इमेज दोस्तों मतलब क्या, दायां और बायां परस्पर बदलते हैं तथा ऊपर और नीचे में कोई बदलाव नहीं होता। यहां पर कहने का मतलब क्या है दोस्तों, मिरर इमेज में आप ध्यान रखिएगा, जो भी चीज लेफ्ट में होती है वो राइट में दिखती है और जो राइट में होती है वो लेफ्ट में दिखती है। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं, जब हम कांच के सामने खड़े होकर, मिरर के सामने खड़े होकर कंघी करते हैं, तो यदि हम लोग राइट से मांग निकालते हैं तो वह मिरर में कहाँ दिखती है, लेफ्ट हैंड साइड में, और यदि हम लेफ्ट से मांग निकालते हैं तो वह कहाँ दिखती है, राइट हैंड साइड में। तो यहाँ पर क्या है, ध्यान रखिए, दर्पण प्रतिबिंब में, मिरर इमेज में लेफ्ट और राइट आपस में इंटरचेंज होते हैं और अप डाउन कैसे रहते हैं, सेम। सर की जगह पर मतलब सर ही दिखता है, ऊपर नीचे कोई बदलाव नहीं होता, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर हमें दिया गया है तीन बजे का दर्पण प्रतिबिंब। अब दोस्तों तीन बजे का दर्पण प्रतिबिंब बनाने के लिए मतलब क्या, पहले तीन बना लेते हैं।
यहाँ पर अभी आप सभी लोग का आंसर आ चुका होगा, तीन बजे का दर्पण प्रतिबिंब। तो तीन बजे का दर्पण प्रतिबिंब दोस्तों क्या बन जाएगा? नौ। कैसे? जो कांटा ऊपर है वो तो ऊपर ही रहेगा, पर जो राइट वाला कांटा है वो कहाँ चले जाएगा? लेफ़्ट हैंड साइड में। क्लियर है सभी को यहाँ पर? आइए एक एग्जांपल और ले लेते हैं इसके। फ्रेंड्स, हमें अगला दिया है पाँच बजे का दर्पण प्रतिबिंब। तो पाँच बजे का दर्पण प्रतिबिंब निकाल लेते हैं। यहाँ से पाँच बजे का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा? तो पाँच वास्तविक घड़ी में कुछ इस प्रकार बनेगा। और इसका जब दर्पण प्रतिबिंब बनाएँगे तो जो कांटा दोस्तों यहाँ पर राइट हैंड साइड में है वह कहाँ चला जाएगा? लेफ़्ट हैंड साइड में चला जाएगा। और जो कांटा ऊपर है वह कहाँ रहेगा? ऊपर ही। ठीक है, तो पाँच बजे का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा? सात बजे। क्लियर है? आगे बढ़े। उसी प्रकार दोस्तों हमें यहाँ पर दिया है दस बजे का दर्पण प्रतिबिंब। तो दस बजे का दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए दस बजा लेते हैं पहले। वास्तविक घड़ी में कुछ दस इस प्रकार बनेगा। अब यहाँ पर जो कांटा ऊपर है वह तो ऊपर ही रहेगा। अब जो कांटा दोस्तों लेफ़्ट हैंड साइड में वह कहाँ चला जाएगा? राइट हैंड साइड में। तो दस बजे का मिरर इमेज कितना होगा? दो बजे। क्लियर है? तो ये तो थे सिंपल हमारे कंसेप्ट। अब क्वेश्चन किस प्रकार से पूछ सकते हैं दर्पण प्रतिबिंब के, आइए समझ लेते हैं। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर दिया है चार बजकर बीस मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा, है ना। अब यहाँ पर हमें मिनट भी दिए हुए हैं, तो आइए कैसे निकाल देंगे इसको। चार बजकर बीस मिनट का दर्पण प्रतिबिंब। दोस्तों ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपको ग्यारह साठ में से माइनस करना है, ठीक है। काय में से माइनस करना है? ग्यारह साठ में से। तो यहाँ पर कितने बचे? चालीस, और यहाँ पर कितने बचे? सात। तो चार बजकर बीस मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा दोस्तों? सात चालीस। तो यहाँ से हमारी पहली ट्रिक आती है दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए दोस्तों हम किसमें से माइनस करेंगे? ग्यारह साठ में से। जो भी समय आपको दिया रहेगा उसको हम इलेवन सिक्सटी में से क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। क्लियर है दोस्तों, समझ में आया सभी को? आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट हमें दिया है सात बजकर अट्ठारह मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा? जी हाँ, आइए निकाल लेते हैं इसे। सात बजकर अट्ठारह मिनट का दर्पण प्रतिबिंब काय में से माइनस कर लेते हैं? इलेवन सिक्सटी में से क्या जाएगा आंसर? यहाँ से कितने बचे? फोर्टी टू, और यहाँ से कितने बचे? फोर। तो चार बयालीस क्या होगा? सात बजकर अट्ठारह मिनट का दर्पण प्रतिबिंब होगा, मिरर इमेज होगा। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं।
फ्रेंड्स, अगला हमें दिया है ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। अब इस सवाल में हमें कुछ सीखने को मिलेगा, आइए कैसे। ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट का दर्पण प्रतिबिंब, तो इसे माइनस कर लेते हैं ग्यारह साठ में से। तो दोस्तों यहाँ कितने बचे 45 और यहाँ कितने बचे डबल जीरो, है ना। अब यहाँ पर डबल जीरो बचा है, डबल जीरो फोर्टी फाइव मतलब इसे दोस्तों क्या मान सकते हैं बारह पैंतालीस, है ना। डबल जीरो को हम लोग क्या बोलते हैं बारह पैंतालीस। तो यहाँ पर ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा बारह पैंतालीस। यह हमें सभी को मालूम है, डबल जीरो को हम लोग क्या मान सकते हैं बारह। अब इसी का यूज अपन आगे करेंगे, चलिए देखिए कैसे। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह बजकर चालीस मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। तो आइए निकाल लेते हैं। बारह चालीस को माइनस करेंगे किसमें से, ग्यारह साठ में से। अब फ्रेंड्स यहाँ पर दिक्कत थोड़ी सी यह है कि साठ में से चालीस तो माइनस हो जाएंगे, पर क्या ग्यारह में से बारह माइनस हो पाएंगे क्या? नहीं। तो अभी हमने रिसेंटली एक क्वेश्चन पढ़ा था ग्यारह पंद्रह का दर्पण प्रतिबिंब, तो वहां पर दोस्तों हमने क्या ध्यान दिया था, डबल जीरो को हमने क्या माना था बारह। तो क्या दोस्तों हम बारह को डबल जीरो मान सकते हैं क्या? जी बिल्कुल मान सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर समय क्या हो जाएगा बारह चालीस की जगह पे हम क्या लिख लेते हैं, इसको रिप्लेस कर दिया किससे, जीरो से, डबल जीरो फोर्टी। तो यहाँ से क्या आ गया बीस और यहाँ से क्या बच गए ग्यारह। या फिर आप एक चीज और कर सकते हैं दोस्तों, जब भी समय बारह बजे वाले आए है ना ग्यारह से ऊपर के, तो जैसे यहाँ पर दिया था हमें बारह चालीस, तो आप इसे तेईस साठ में से भी घटा सकते हैं, आंसर सेम ही आएगा। यहाँ से बचे बीस, यहाँ से बचे एक और यहाँ से बचे एक। तो बारह बजकर चालीस मिनट का दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा दोस्तों ग्यारह बीस। यहाँ से हमने दो ट्रिक निकाल ली है। दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए या तो ग्यारह साठ में से माइनस कर लेंगे दोस्तों, या फिर तेईस साठ में से माइनस कर लेंगे। क्लियर है सभी को? आगे बढ़े हमारे अगले कंसेप्ट पर, चलिए फ्रेंड्स अगला कंसेप्ट है हमारा जल प्रतिबिंब। अब जल प्रतिबिंब की या वाटर इमेज की हम बात करें तो वाटर इमेज में हमने यहाँ लिखा हुआ भी है, ऊपर और नीचे परस्पर बदलते हैं तथा दायां और बायां में कोई बदलाव नहीं होता। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, अब यहाँ पर मिरर इमेज का क्या होगा, opposite, vice versa. Mirror image में हमने क्या देखा था, लेफ्ट और राइट इंटरचेंज हो रहे थे, अप डाउन कैसे थे सेम। अब यहाँ पर अप और डाउन जो होंगे वो होंगे इंटरचेंज और लेफ्ट राइट कैसा रहेगा सेम। जैसे कि यहाँ पर इमेज में भी दिख रहा है, इस डॉगी की इमेज में जो हिस्सा लेफ्ट में है वाटर में लेफ्ट में दिख रहा है, जो हिस्सा राइट में है वो राइट में दिख रहा है, परंतु जो हिस्सा नीचे है मतलब उसके लेग्स वो दिख रहे हैं ऊपर और जो उसका हेड है वो कहाँ दिख रहा है नीचे। तो ध्यान रखिए दोस्तों, जल प्रतिबिंब में ऊपर और नीचे के हिस्से इंटरचेंज होते हैं, है ना, और लेफ्ट और राइट कैसे रहते हैं? सेम, मिरर इमेज का जस्ट अपोजिट। यहाँ पर भी हमें दिया है तीन बजे का जल प्रतिबिंब। आइए बना लेते हैं तीन बजे। तो दोस्तों तीन बजे का जल प्रतिबिंब, तो तीन बजे की वास्तविक घड़ी कुछ इस प्रकार बनेगी। अब यहाँ पर जो लेफ्ट या राइट में रहेगा, जैसे यहाँ पर ये वाला कांटा राइट में है तो ये राइट में ही रहेगा। अब जो कांटा दोस्तों यहाँ पर ऊपर है वह जल प्रतिबिंब में कहाँ आ जाएगा? नीचे। तो तीन बजे का जल प्रतिबिंब कितना बनेगा दोस्तों? साढ़े तीन। क्लियर है? आइए एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं इसके। यहाँ पर बोला है नौ बजे का जल प्रतिबिंब, तो नौ बजे का जल प्रतिबिंब कितना बनेगा? आइए बना लेते हैं नौ बजे, ये बन गया नौ। अब इसका हमें निकालना है जल प्रतिबिंब। तो जो लेफ्ट में कांटा है वह तो लेफ्ट में ही रहेगा, जो कांटा ऊपर है वह कहाँ जाएगा? नीचे। तो नौ बजे का जल प्रतिबिंब दोस्तों कितना बन गया? नौ तीस, मतलब साढ़े नौ। क्लियर है? एक आधी एग्जाम्पल और देख लेते हैं। बारह बजे का जल प्रतिबिंब, तो वास्तविक घड़ी में कुछ बारह इस प्रकार बनेगा, तो जल प्रतिबिंब उसका किस प्रकार दिखेगा? कुछ साढ़े छह जैसा। तो बारह बजे का जल प्रतिबिंब कितना होगा? Six thirty. आइए इसके कुछ एग्जाम्पल और देख लेते हैं जिनमें हमें मिनट भी दिए जाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमें दिया है पांच बजकर पंद्रह मिनट का जल प्रतिबिंब क्या होगा। अब यहाँ पर मिनट भी दिए हैं साथ में, तो अब इसे कैसे निकालना है आइए इसकी शॉर्ट ट्रिक देख लेते हैं। पांच बजकर पंद्रह मिनट का जल प्रतिबिंब निकालना है। अब हम दोस्तों इसे माइनस करेंगे अट्ठारह घंटे और तीस मिनट में से, ठीक है, अठारह तीस में से इसे हम माइनस करेंगे। तो तीस में से पंद्रह चले गए दोस्तों, यहाँ पर कितना बचा हमारा पंद्रह, और अठारह में से पांच चले गए तो कितना बच गया ये तेरह। क्लियर है? तो यहां से हमारा क्या आंसर आ गया, या तो तेरह पंद्रह बोल सकते हैं इसे, या फिर दोस्तों क्या बोल सकते हैं एक पंद्रह। तो पांच बजकर पंद्रह मिनट का जल प्रतिबिंब क्या होगा, एक बजकर पंद्रह मिनट। तो यहां से हमारी पहली ट्रिक आ चुकी है जल प्रतिबिंब की, अठारह तीस में से माइनस करेंगे। पर इसमें भी दोस्तों कुछ कंडीशंस अप्लाई होंगी, वो मैं आपको बताता हूं आगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस पर। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है दस बजकर बीस मिनट का जल प्रतिबिंब क्या होगा। दस बजकर बीस मिनट लिख लेते हैं इसे, दस बजकर बीस मिनट। फ्रेंड्स काय में से माइनस करना है एटीन थर्टी, अठारह तीस में से। यहां पर कितना बच गया दोस्तों दस, और यहां पर कितना बच गया आठ। तो दस बजकर बीस मिनट का जल प्रतिबिंब दोस्तों क्या होगा, आठ बजकर दस मिनट। क्लियर है सभी को? बिल्कुल सिंपल है, इजी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है, सात बजकर चालीस मिनट का जल प्रतिबिंब क्या होगा? तो लिख लेते हैं इसे, सात बजकर चालीस मिनट। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम इसे अट्ठारह तीस में से माइनस करें तो क्या होगा? यहाँ पर अट्ठारह में से सात तो माइनस हो जाएगा, परंतु तीस में से चालीस माइनस हो पाएगा क्या? नहीं। तो यहीं से हमारी दूसरी ट्रिक भी निकल कर आती है। क्या? जब कभी मिनट हमें दिए हो तीस से ऊपर, तीस से अधिक, ठीक है, तो क्या वैल्यू रखना पड़ेगी यहाँ पर हमें? सत्रह नब्बे। सत्रह नब्बे में से हम माइनस कर देंगे सात चालीस को। क्लियर है? आइए माइनस कर लेते हैं। यहाँ पर बचा पचास और यहाँ पर कितना बचा? दस। तो सात बजकर चालीस मिनट का जल प्रतिबिंब दोस्तों कितना होगा? दस पचास। फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी दो ट्रिक आ चुकी हैं। पहला है अठारह तीस में से माइनस करना है जल प्रतिबिंब के लिए, और दूसरी है सत्रह नब्बे में से माइनस करना है। दोनों में कंडीशन क्या अप्लाई होगी दोस्तों, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल छोटी सी कंडीशन है। जब मिनट तीस तक दिए हो तब हम अठारह तीस में से माइनस करेंगे, और जब मिनट तीस से अधिक हो तब हम सत्रह नब्बे में से माइनस करेंगे। और ये जो सत्रह नब्बे है दोस्तों, ये भी यहीं से आया है। कहाँ से? अठारह तीस में से। आइए मैं आपको यहीं पर सॉल्व करके दिखा देता हूँ। अठारह तीस में से किया कुछ भी नहीं दोस्तों, यहाँ से अठारह घंटे ये तीस मिनट लिखा हुआ है, एक आवर यहाँ पर उधार दे दिया, तो एक आवर मतलब कितने मिनट दोस्तों? साठ मिनट। तो अठारह में से एक इधर चले गए, कितने बचे? सत्रह। और यहाँ पर ऑलरेडी दोस्तों तीस मिनट थे, साठ मिनट और आ चुके, तो टोटल कितना बन गया? सत्रह नब्बे। क्लियर है? तो हमारी दूसरी टिक भी यहाँ से आई है, सत्रह नब्बे की। आपको ध्यान क्या रखना है, अठारह तीस में से दोस्तों कम माइनस करेंगे जब मिनट तीस तक हो, और सत्रह नब्बे में से कम माइनस करेंगे जब मिनट तीस से अधिक हो। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है, आप इसे नोट कर लीजिएगा। अठारह तीस हम कब यूज करेंगे? जब मिनट जीरो से तीस तक हो, और सत्रह नब्बे हम कब यूज करेंगे? जब मिनट इकतीस से साठ तक हो। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं हम हमारे अगले कंसेप्ट पर। आइए फ्रेंड्स, हमारा अगला कंसेप्ट है कोण ज्ञात करना, फाइंड द एंगल. इंपॉर्टेंट है ये बिल्कुल, यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में उठ के आते हैं, ध्यान से समझिएगा दोस्तों। मैं इसमें आपको दो ट्रिक बताऊंगा, आइए समझ लेते हैं। यहाँ पर तीन बज रही है दोस्तों, तो दोस्तों तीन बजे का एंगल कितना हो गया यहाँ पर? 90 डिग्री। क्लियर है? और यदि तीन बजे का एंगल 90 डिग्री है तो एक बजे का कोण कितना होगा दोस्तों? 30 डिग्री। कैसे? देखिए यहाँ पर 12 मतलब हम क्या मान लेते हैं इसे 0 डिग्री। 12 से लेके 3 तक दोस्तों तीन हिस्से हैं, एक, दो और तीन। और यदि तीसरे हिस्से की वैल्यू 90 डिग्री है तो पहले हिस्से की वैल्यू कितनी होगी? 30 डिग्री। आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। यदि दोस्तों तीन चॉकलेट नब्बे रुपए की, तो फ्रेंड्स एक चॉकलेट कितने रुपए की होगी?
सीधी सी बात है, तीस रुपए की होगी। क्लियर है? तो यहाँ से बारह से लेके तीन तक भी तीन हिस्से थे। तो यदि तीसरा हिस्सा 90 डिग्री का है तो पहला हिस्सा कितने का होगा? 30 डिग्री का। तो यहाँ से हमारी वैल्यू आ गई कि दोस्तों एक आवर कितने डिग्री का होता है? 30 डिग्री का। यहाँ पर हम लिख लेते हैं वन आवर की वैल्यू कितनी? 30 डिग्री। यदि हमसे दो आवर की वैल्यू पूछेगा तो क्या होगा? साठ। यदि हमसे तीन आवर की वैल्यू पूछेगा तो क्या होगा? नब्बे। और इसी प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा। क्लियर है सभी को? चलिए, अब यहाँ से हम मिनट की वैल्यू निकाल लेते हैं। जिसे देखिए दोस्तों, यहाँ पर ध्यान दीजिए, बारह से लेके एक तक में कितने हिस्से हैं? छोटे छोटे से पाँच, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। उसी प्रकार से दोस्तों आगे भी देखेंगे आप, एक से दो में तो वहाँ पर भी पाँच हिस्से हैं, दो से तीन में देखेंगे तो वहाँ पर भी पाँच हिस्से हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ज़ीरो डिग्री से लेके थर्टी डिग्री तक में कितने हिस्से हैं? पाँच। तो यदि पाँच हिस्सों की वैल्यू तीस डिग्री है तो एक हिस्से की वैल्यू कितनी होगी? छह डिग्री। या इसे चॉकलेट वाले एग्जाम्पल समझ लेते हैं। दोस्तों ये जो एक चॉकलेट है, मान लीजिए इसे पाँच पर्सन ले रहे हैं तो पाँच पर्सन कितना खर्चा कर रहे हैं? तीस रुपए। यहाँ से एक पर्सन की आप वैल्यू निकाल लीजिए तो कितनी आ जाएगी? छह रुपए, है ना? एक पर्सन कितना मिला रहा है? छह रुपए। तब जाके पाँच परसेंट कितने रुपए मिलाएँगे? तीस रुपए, और एक चॉकलेट आ जाएगी। एक चॉकलेट कितने की? तीस रुपए की। तो यहाँ से आप पूरा समझ लीजिए कि एक आवर कितने डिग्री का दोस्तों? तीस डिग्री का। तो उसी प्रकार से एक मिनट कितने डिग्री का होगा? छह डिग्री का। तो दोस्तों यहाँ से हमारी एक मिनट की वैल्यू आ गई, कितना है? छह डिग्री। दोस्तों एक मिनट छह डिग्री का तो दो मिनट कितने डिग्री के हो जाएँगे? बारह। तीन मिनट कितने के हो जाएँगे? अट्ठारह। चार मिनट कितने के हो जाएँगे? चौबीस। और पाँच मिनट कितने के हो जाएँगे? तीस के। इसी प्रकार से यहाँ से हमारी ये दो चीज निकल के आ चुकी हैं कि एक आवर कितने डिग्री का, तीस डिग्री का, और एक मिनट कितने डिग्री का, छह डिग्री का। इन दोनों को आपको याद रखना है। याद वैसे हो ही गया होगा। चलिए अब इसके कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर हमसे पूछा है कुछ छोटे छोटे से चार क्वेश्चन है। चार बजे का कोण, आठ बजे का कोण, ग्यारह बजे का कोण और सात बजे का कोण। मैं आपको एक बार फिर से रिकॉल करा देता हूँ। दोस्तों एक आवर कितने डिग्री का? तीस का। और एक मिनट कितने डिग्री का? छह डिग्री का। तो उसी प्रकार से दोस्तों चार बजे का कोण कितना होगा? तो चार में मल्टीप्लाई किसका कर देंगे दोस्तों? तीस का। तो कितना आ जाएगा एंगल? एक सौ बीस डिग्री। उसी प्रकार से दोस्तों आठ बजे का कोण कितना होगा? तो आठ में मल्टीप्लाई किसका कर देंगे दोस्तों? तीस का। तो कितना आ जाएगा? दो सौ चालीस। उसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं, ग्यारह बजे का कोण कितना होगा? तो ग्यारह इंटू थर्टी कितना हो गया दोस्तों? तीन सौ तीस। और सात बजे का कोण कितना होगा? तो सात इंटू थर्टी, कितना आ गया? दो सौ दस। तो ये तो थे दोस्तों सिंपल क्वेश्चन जिनमें आपको डायरेक्ट समय दिए हैं। अब यहाँ पर आवर की वैल्यू दी है केवल। आइए कुछ ऐसे क्वेश्चंस देख लेते हैं जो एग्जाम में पूछे आते हैं और उनमें मिनट भी होते हैं, तो आवर के साथ साथ मिनट वाले क्वेश्चंस पे भी चर्चा कर लेते हैं। यहाँ तक सभी को क्लियर है? चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें दिया है चार बजकर बीस मिनट का कोण क्या होगा। अब सबसे पहले हम इसकी पढ़ेंगे लॉन्ग ट्रिक। सबसे बड़े लॉन्ग ट्रिक पर चर्चा कर लेते हैं कि लॉन्ग ट्रिक क्या बोलती है और कैसे सॉल्व करना है इसे लॉन्ग ट्रिक से। एक तरफ हम पार्ट ले लेंगे दोस्तों आवर का और एक तरफ पार्ट ले लेंगे मिनट का। आवर वाले पार्ट में क्या करना है आपको, फोर प्लस जो मिनट दिए हैं वो उसको भाग देना है किससे, साठ से। ध्यान से देखिए, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो हिस्से कर लिए हैं, एक आवर का और एक मिनट का। आवर वाले हिस्से में हमने पहले आवर लिखे चार प्लस जो मिनट दिए गए हैं उन्हें लिखा है और उसे भाग दिया है किससे, साठ से, मतलब उन्हें हमने आवर में कन्वर्ट कर लिया है। मिनट में तो हमें कुछ कन्वर्ट करना ही नहीं है, तो डायरेक्ट लिख देते हैं बीस इंटू बीस में मल्टीप्लाई किसका कर देंगे दोस्तों, छः का। अभी हमने पढ़ा था ना, एक आवर दोस्तों कितने डिग्री का, तीस डिग्री का, और एक मिनट कितने डिग्री का, छः डिग्री का। तो यहाँ पर हमने मिनट का मल्टीप्लाई कर दिया, बीस मिनट का मल्टीप्लाई किसमें, छः में। क्लियर है? अब आवर में ही मल्टीप्लाई करेंगे तीस का, पर पहले इसे क्या कर लेते हैं, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो बीस एकम बीस, बीस तिया साठ, तीन चौक बारह और एक तेरह बटे तीन। तो यहाँ से वैल्यू आ गई दोस्तों तेरह बटे तीन। अब ये दोस्तों पूरा कन्वर्ट हो गया किसमें, आवर में। अब हम इसमें मल्टीप्लाई किसका करेंगे, तीस का। तो तीन एकम तीन और तीन धाम तीस और तेरह का मल्टीप्लाई दस में, तो कितना जाएगा, एक सौ तीस। अब यहाँ से आई वैल्यू एक सौ तीस, यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए, छः दूनी एक सौ बीस, मतलब ये रीजनिंग हो गया, थोड़ा सा लॉजिक लग गया, छः दूनी बारह, जीरो लगा दिया अपन ने, है ना। अब फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आवर और मिनट इन दोनों में यहाँ पर वैल्यू बची है 130 और यहाँ पर बची है 120, दोनों का हम ले लेंगे डिफरेंस। कहने का मतलब जिसकी भी वैल्यू बड़ी आएगी, जरूरी नहीं हर बार आवर वाले पार्ट की वैल्यू बड़ी आए, हो सकता है मिनट वाले पार्ट की भी वैल्यू बड़ी आ जाए, तो उसमें से हम क्या करेंगे, छोटी वैल्यू को माइनस कर देंगे। तो 130 और 120 का डिफरेंस दोस्तों कितना हो जाएगा, 10 डिग्री। तो ये है हमारा आंसर कि चार बजकर बीस मिनट का कोण कितना होगा, तो 10 डिग्री होगा। क्लियर है सभी को? तो ये थी लॉन्ग ट्रिक। अब इसी क्वेश्चन को दोस्तों हम शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व करके देखते हैं। आइए शॉर्ट ट्रिक भी देख लेते हैं।
चार बजकर बीस मिनट का कोण, तीस ए माइनस ग्यारह बटे दो बी। दोस्तों आपको ए की जगह पे आवर की वैल्यू को रखना है और बी की जगह पे मिनट की वैल्यू को रखना है। आइए पुट कर देते हैं वैल्यू इनमें। तीस इंटू आवर दोस्तों कितने दिए हैं, चार, माइनस ग्यारह बटे दो बी की जगह पे हम लोग क्या रख देंगे, बीस। सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहां से तीस चौक एक सौ बीस बचा और यहां से दो एकम दो, दो धाम बीस, ग्यारह धाम एक सौ दस। एक सौ दस और एक सौ बीस का डिफरेंस कितना बच गया दोस्तों, दस डिग्री। तो यहां से भी हमारा आंसर वही आया, दस डिग्री पर जल्दी आ गया बहुत, है ना दोस्तों। तो समझ में आया दोस्तों शॉर्ट ट्रिक आपको। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है एंगल निकालने के लिए, तीस ए माइनस ग्यारह बटे दो बी, और यहाँ पर ए की जगह पे किसको रखेंगे हम, आवर को, और बी की जगह पे किसे रखेंगे, मिनट को। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने मोड इसलिए लगाया हुआ है, या यहाँ पर इस फॉर्मूले में मोड इसलिए लगा है कि कभी मान लीजिए अंदर वैल्यू माइनस की बचती है तो वह बाहर जब आएगी मोड के तो क्या हो जाएगी, प्लस की। क्लियर है सभी को? चलिए आइए इसके एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं और चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो बजकर तीस मिनट का कोण क्या होगा। सबसे पहले से हम लॉन्ग ट्रिक से सॉल्व कर लेते हैं, दोनों ट्रिक सीख लीजिए दोस्तों। लॉन्ग ट्रिक आइए फिर से एक बार, दो बजकर तीस मिनट का कोण, तो क्या करना है, दो हिस्से बनाना है दोस्तों, एक हिस्सा आवर का और एक हिस्सा मिनट का। क्लियर है? आवर में क्या करेंगे, पहले रख देंगे वैल्यू टू, फिर जितने मिनट दिए हैं वह और उनको भाग दे देंगे किससे, साठ से, उसको आवर में कन्वर्ट कर लिया हम लोगों ने। और मिनट कितने दिए हुए हैं, तीस, तो उसमें डायरेक्ट मल्टीप्लाई किसका कर देते हैं दोस्तों, छः का। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तीस एकम तीस, तीस दूनी साठ, एलसीएम ले लीजिए दोस्तों, दो दूनी चार और एक पाँच बटे दो। अब ये पूरा कन्वर्ट किसमें हो गया, आवर में। अब हम इसमें मल्टीप्लाई किसका करेंगे दोस्तों, तीस का। यहाँ पर छः का और यहाँ पर तीस का मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, समझ में आ गया ना दोस्तों, क्योंकि एक मिनट छः डिग्री का तो छः का हमने मल्टीप्लाई कर दिया और एक आवर तीस डिग्री का तो तीस का मल्टीप्लाई कर दिया। दो से काट लेते हैं इसे, ये कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह पंद्रह पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव, और यहाँ से हमारी वैल्यू कितनी आ गई, तीन छंग अट्ठारह, मतलब एक सौ अस्सी। अब यहाँ पर आप एक सौ अस्सी और पिचहत्तर का डिफरेंस ले लीजिए, वन एट्टी माइनस के सेवेंटी फाइव, ये बचा फाइव, ये बचा जीरो और ये बचा एक। तो कितना आ गया दोस्तों, एक सौ पाँच। दो बजकर तीस मिनट का कोण क्या होगा, एक सौ पाँच डिग्री। क्लियर है? अब इसे ही शॉर्ट ट्रिक से सॉल्व करके देखते हैं।
चलिए फ्रेंड्स, शॉर्ट ट्रिक भी देख लेते हैं इसमें दो तीस को। क्या फॉर्मूला था हमारा? तीस ए माइनस ग्यारह बटे दो बी। ए की जगह पे किसकी वैल्यू को रखना है? आवर की। बी की जगह पे किसकी वैल्यू को रखना है? मिनट की। तीस आवर कितने दिए हुए हैं? दो माइनस ग्यारह बटे दो बी की जगह पे क्या रख देते हैं? मिनट। कितने? तीस। सिंप्लीफाई कर लीजिए इसे। यहाँ पर कितना हो गया ये? सिक्सटी। इतना इतना हिस्सा। दो से इसको काट दिया। पंद्रह पंद्रह का मल्टीप्लाई ग्यारह में कर लीजिए, कितना जाएगा? वन सिक्सटी फाइव। अब यहाँ पर सिक्सटी और वन सिक्सटी फाइव का डिफरेंस दोस्तों कितना? माइनस का वन ज़ीरो फाइव। अभी मोड हमने हटाया नहीं है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर मोड लगा हुआ है कि एंगल कैसे आए? पॉजिटिव। तो यहाँ पर अब जो वैल्यू बाहर आएगी तो कैसे आएगी? पॉजिटिव। तो 105 डिग्री। तो यहाँ से भी दोस्तों हमारा आंसर वही आया जो लॉन्ग ट्रिक से आया था। तो यहाँ पर आपको मैंने दोनों ट्रिक बता दिए हैं। चलिए फ्रेंड्स, हमारा अगले कंसेप्ट की तरफ चलते हैं। अगला कंसेप्ट है हमारा बाह्य कोण, मतलब एक्सटर्नल एंगल। अब एक्सटर्नल एंगल के लिए मैंने यहाँ पर दोस्तों कुछ एग्जाम्पल ले रखे हैं, जैसे यहाँ पर है चार बजे का बाह्य कोण, तीन बजे का बाह्य कोण और पांच बजे का बाह्य कोण। बात कर लेते हैं पहले दोस्तों चार बजे के अंतःकोण की। तो हमने इसे पहले भी निकाल चुके हैं, चार बजे का अंतःकोण कितना होता है? 120 डिग्री। उसी प्रकार दोस्तों तीन बजे का अंतःकोण कितना होता है? नब्बे डिग्री। और उसी प्रकार पांच बजे का अंतःकोण कितना होता है? 150, मतलब डेढ़ सौ डिग्री, एक सौ पचास डिग्री। अब यहां पर बात करते हैं पहले चार बजे के बाह्य कोण की। तो बाह्य कोण कैसे निकालेंगे? तो बचा हुआ ये जो एरिया है ये क्या कहलाएगा? बाह्य कोण। कैसे निकालेंगे इसे? 360 डिग्री में से हम 120 डिग्री को, मतलब अंतःकोण को क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे, ठीक है। तो यहां से हमारा आंसर आ जाएगा 240 डिग्री। तो चार बजे का बाह्य कोण क्या होगा? 240 डिग्री। उसी प्रकार से दोस्तों तीन बजे का बाह्य कोण क्या होगा? तो 360 डिग्री में से आप क्या कर लीजिए, अंतःकोण की वैल्यू को माइनस कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा? इतनी इतनी वैल्यू 270 डिग्री। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। पांच बजे का बाह्य कोण दोस्तों क्या होगा? यहां से लेके यहां तक की वैल्यू, तो अंतःकोण की वैल्यू को 360 डिग्री में से माइनस कर दीजिए तो आपका आ जाएगा बाह्य कोण, मतलब कितना? 210 डिग्री। क्लियर है सभी को? तो बाह्य कोण निकालना बिल्कुल ही आसान है। चलिए आइए इसका एग्जाम्पल और देख लेते हैं। छह बजकर पंद्रह मिनट का बाह्य कोण क्या होगा? तो आइए पहले सबसे पहले हम निकाल लेते हैं छह बजकर पंद्रह मिनट का अंतःकोण। तीस ए माइनस ग्यारह बटे दो बी। पहले अंतःकोण की वैल्यू निकाल लेते हैं। एक सौ अस्सी माइनस, अब दो से पंद्रह तो दोस्तों कट नहीं रहा, पंद्रह का मल्टीप्लाई कर दीजिए ग्यारह में, क्या जाएगा? One sixty five by two.
180 डिग्री। इसको पहले आधा कर लेते हैं, दो अट्ठी सोलह, दो दूनी चार और ये पाँच। अच्छे से लिख लेते हैं इसे 82.5 अब 180 और 82.5 का यदि हम डिफरेंस लेंगे, यदि माइनस करेंगे तो क्या बच जाएगा हमारा? 97.5 अब ये जो 97.5 दोस्तों आया है, यह आया है अंतःकोण, किसका? छः पंद्रह का, समथिंग ये वाला, ये 97.5। अब बचा हुआ ये वाला जो है वो हमारा क्या है? बाह्य कोण। तो इसे कैसे निकालेंगे? 360 डिग्री में से 97.5 को हम क्या कर लेंगे? माइनस कर लेंगे। तो क्या बच जाएगा यहाँ पर हमारा? 5, यहाँ पर क्या बच जाएगा? 2, यहाँ पर क्या बच जाएगा? 6 और यहाँ पर क्या बच जाएगा? 2। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ चुका है? छह बजकर पंद्रह मिनट का बाह्य कोण क्या होगा? 262.5। क्लियर है सभी को? आगे बढ़े दोस्तों अगले कंसेप्ट पर। चलिए फ्रेंड्स, अगला कंसेप्ट है हमारा संपाती ओवरलैप, या इसे जीरो डिग्री भी कहा जाता है। इसमें बेसिक क्वेश्चंस होते हैं कुछ, जैसे मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पर ये अभी 12 बज रहे हैं, वापस 12 बजेंगे, मतलब 12 घंटे में घड़ी की दोनों सुइयां कितनी बार मिलेंगी? या इसे और छोटे एग्जाम्पल समझ सकते हैं कि यहाँ पर जैसे एक, एक पाँच हो रहा है ना, तो एक से दो बजे के मध्य घड़ी की सुइयां एक दूसरे को कितनी बार मिलेंगी? तो यहाँ पर जैसे किसने कितने समय मिल रही हैं, समथिंग एक पाँच के समथिंग है ना, या एक छः के समथिंग। तो क्या है यहाँ पर एक घंटे में घड़ी की सुइयां एक बार मिलती है, मतलब कितने डिग्री बनाती हैं? जीरो डिग्री। कितनी बार? एक बार। एक घंटे में दोस्तों कितनी बार मिलती हैं? एक बार। तो बारह घंटे में कितनी बार मिलेंगी? ग्यारह बार। अब ऐसा क्यों? देखिए यहाँ पर ग्यारह से जो एक का समय है, ठीक है, ग्यारह बजे से लेके एक बजे का जो समय है, ये वाला अंतराल, इसमें घड़ी की दोनों सुइयां एक ही बार मिलती हैं यहाँ पर बारह बजे। तो दो घंटे में यहाँ पर ये केवल एक ही बार मिल रही है, कब? बारह बजे। इसलिए घड़ी की सुइयां एक घंटे में एक बार तो मिलती हैं, जैसे एक से दो के बीच में यहाँ पर मिल गई, ठीक है, एक घंटे में एक बार तो मिलती है, परंतु बारह घंटे में कितनी बार मिलती है? ग्यारह बार। क्लियर है सभी को? और यदि पूछे चौबीस घंटे में कितनी बार मिलेंगी, तो कितनी बार मिलेंगी दोस्तों? बाईस बार। यहां तक क्लियर सभी को? सवालों पर दोस्तों चलने से पहले हम यहाँ पर संरेखी का या ओवरलैप का कुछ एक कंसेप्ट है जो ट्रिक के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पहले हम वो समझ लेते हैं, फिर हम सवालों पर चलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो पार्ट में कर रखा है, स्पीड ऑफ आवर एंड और स्पीड ऑफ मिनट एंड। हम यहाँ पर कंपैरिजन कर रहे हैं आवर के कांटे की और मिनट के कांटे की स्पीड की। आइए देख लेते हैं। देखिए दी दोस्तों, बात करें यहाँ पर आवर के कांटे की स्पीड की, जैसे मान लीजिए दोस्तों बारह बज रही है तो वापस बारह कब बजेगी दोस्तों? बारह घंटे बाद। तो कहने का मतलब क्या है कि आवर की जो सुई है, छोटी जो सुई है, वह बारह घंटे में, ट्वेल्व आवर में कितना डिग्री ट्रेवल करती है? 360 डिग्री। यहाँ से यदि मैं एक आवर की वैल्यू निकालूं तो 360 डिग्री तिर्यक गुणा से 12 कहाँ चले गया? नीचे। 12 से इसको काट लेते हैं, बारह तिया छत्तीस, जीरो ऐसा कैसे ही। दोस्तों यहाँ से एक आवर की वैल्यू कितनी आ गई? 30 डिग्री, जो कि हम पहले भी निकाल चुके हैं। अब इसे मैं ऐसा लिख सकता हूं दोस्तों, 60 मिनट बराबर किसके? 30 डिग्री के। और यहां से मैं एक मिनट की यदि वैल्यू निकालता हूं तो क्या आ जाएगा? तीस बटे साठ, मतलब क्या हो गया? आधा डिग्री। तो यहां से हमारा ये जो आया है आधा डिग्री, किसकी स्पीड आई है? स्पीड ऑफ आवर हैंड की। कहने का मतलब जो घंटे की सुई है वह एक मिनट में कितना ट्रेवल करती है दोस्तों? आधा डिग्री। अब उसी प्रकार से हम मिनट हैंड की भी स्पीड निकाल लेते हैं। जिस प्रकार से 12 घंटे में 360 डिग्री ट्रेवल कर रहा है, कौन सा छोटा वाला कांटा हमारा, आवर का कांटा, उसी प्रकार से दोस्तों मिनट का कांटा, जैसे यहाँ पर हमने दिखाया था कि 12 बज रही है, अब बड़ा कांटा वापस 12 पे कब आएगा दोस्तों? एक बजे। क्लियर है? तो एक घंटे में 360 डिग्री ट्रेवल कर रहा है कौन सा कांटा? बड़ा कांटा। इसको मैं कैसे लिख सकता हूं? 60 मिनट बराबर किसके? 360 डिग्री के। यहां से मैं एक मिनट की वैल्यू निकाल लेता हूं दोस्तों, तो क्या आ जाएगी? 360 डिग्री अपॉन 60, जीरो से जीरो कैंसिल आउट और छह छह छत्तीस, तो एक मिनट बराबर किसके? 6 डिग्री के। क्लियर है? ये भी हम पहले निकाल चुके हैं। तो यहाँ पर हमने दोनों की स्पीड को क्या कर लिया, कंपैरिजन कर लिया कि आवर का जो कांटा है वह एक मिनट में आधा डिग्री ट्रेवल करता है और मिनट का जो कांटा है वह एक मिनट में छह डिग्री ट्रेवल करता है। आइए अब इसका क्या यूज करते हैं आगे देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अब रिलेटिव स्पीड की। रिलेटिव स्पीड मतलब क्या, आपको मैथ्स में पढ़ाया जाएगा, जब भी दो थिंग, दो वस्तुएं, दो गाड़ी एक ही दिशा में अलग-अलग स्पीड से चल रही हैं तो उनकी रिलेटिव स्पीड कैसे निकालते हैं? ज्यादा स्पीड में से कम स्पीड को घटाकर रिलेटिव स्पीड को निकाला जाता है। यहाँ पर हमने अभी पढ़ा था क्या दोस्तों, आवर हैंड एक मिनट में कितना ट्रेवल करता है? आधा डिग्री, जबकि मिनट हैंड एक मिनट में कितना ट्रेवल करता है? छह डिग्री। क्लियर है? अब यहां से हम क्या कर लेते हैं, इन दोनों कांटों की रिलेटिव स्पीड निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर ज्यादा स्पीड किसकी है दोस्तों, मिनट के कांटे की, और कम स्पीड किसकी है, आवर के कांटे की। तो छह माइनस ये एक बटे दो, आइए इसको माइनस कर लेते हैं, सिंप्लीफाई। छह दूनी बारह माइनस एक मतलब ग्यारह बटे दो। तो ग्यारह बटे दो जो है वो दोनों कांटों की क्या होगी? रिलेटिव स्पीड होगी। इसे ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, आगे ट्रिक्स में भी काम आएगा। चलिए आइए अब बात करते हैं दोस्तों हमारी ट्रिक की। इसको ट्रिक को कैसे सॉल्व करेंगे? तो ट्रिक हमारी कहती है संपाति निकालने के लिए क्या करेंगे, दिए गए समय में छोटा समय लेना है और उसका कोण और उसे भाग देना है किससे, दोनों कांटों की रिलेटिव स्पीड से। जो भी दिया गया समय उसमें हम छोटा वाला समय लेंगे और उसका कोण लेंगे, तो कोण हो गया थीटा और उसे भाग दे देंगे कि दोस्तों किससे, ग्यारह बटे दो से, मतलब रिलेटिव स्पीड से। ये हमारी ट्रिक होगी किसके लिए, संपाति के लिए। आइए इसे अप्लाई करके देख लेते हैं क्वेश्चंस पर कैसे अप्लाई करना है। फ्रेंड्स हमें क्वेश्चन दिया है यहाँ पर तीन से चार बजे के मध्य घड़ी की दोनों सुइयां संपाति कब होंगी, मतलब वही जीरो डिग्री कब बनाएंगी। क्लियर है? अब इसमें हम शॉर्ट ट्रिक अपनाते हैं। हमारी ट्रिक क्या बोलती थी, दोनों जो दिए गए समय है उसमें हमें क्या लेना है, छोटा वाला समय और उसका एंगल। तो तीन बजे का कोण दोस्तों कितना, 90 डिग्री, और उसे हम भाग दे देंगे किससे, ग्यारह बटे दो से भाग दे देंगे। आगे देखिए क्या होता है, यहाँ पर दो को हम ऊपर ले आते हैं तो क्या हो गया ये 180, ये क्या हो गया 11, 11 से भाग दे देते हैं दोस्तों इसे, ग्यारह एकम ग्यारह बचे कितने सात, ग्यारह छंकी छाछठ बचे कितने चार। अब इसे लिखेंगे किससे, सोलह सही चार बटे ग्यारह। क्लियर है सभी को? तो इसे क्या बोल सकते हैं, तीन बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर घड़ी की सुइयां जीरो डिग्री बनाएंगी या संपाती होंगी। क्लियर है सभी को, समझ में आया? बिल्कुल सिंपल है, छोटा ट्रिक है। आइए एग्जांपल और देख लेते हैं इसका, जिससे आपको पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चार से पांच बजे के मध्य घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे से कब मिलेंगी? तो यहाँ पर हमें क्या करना है, चार से पांच बजे के मध्य मतलब छोटा वाला समय कौन सा है हमारा, चार। तो चार बजे का दोस्तों एंगल ले लेते हैं, कितना होता है 120 डिग्री। यहाँ इसको हम भाग दे देंगे किससे, ग्यारह बटे दो से, मतलब हमारी रिलेटिव स्पीड से दोनों कांटों की। इस दो को हम ऊपर ले आते हैं, कितना हो गया दो सौ चालीस बटे कितना ग्यारह, ग्यारह से भाग दे लो इसको, ग्यारह दूना बाईस बचे कितने दो, ग्यारह एकम ग्यारह बचे कितने नौ। कैसे लिखेंगे दोस्तों इसे, इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह। क्लियर है सभी को? तो कहने का मतलब क्या हो गया दोस्तों, चार बजकर इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे से मिलेंगी या फिर जीरो डिग्री बनाएंगी या बोल सकते हैं ओवरलैप करेंगी। क्लियर है सभी को, समझ में आया शॉर्ट ट्रिक सभी को? चलिए आइए हमारे अगले कंसेप्ट पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा अगला कंसेप्ट है लंबवत, परपेंडिकुलर, या इसे 90 डिग्री भी कहा जाता है। अब दोस्तों 90 डिग्री जैसे हमने अभी ओवरलैप पढ़ा था, जीरो डिग्री पढ़ा था, उसी प्रकार से हम अब लंबवत भी पढ़ रहे हैं। दोस्तों एक घंटे में 90 डिग्री कितनी बार बनता है, दो बार। क्लियर है? यहां पर मैं लिख देता हूं, एक घंटे में 90 डिग्री कितनी बार बनेगा, दो बार। और 12 घंटे में 90 डिग्री कितनी बार बनेगा, बाईस बार। क्लियर है दोस्तों? जैसे यहाँ पर हमारा तीन बजे भी 90 डिग्री बन रहा है और जब नौ बजती है तब भी यहाँ पर एक कैसा बनता है, ये 90 डिग्री बनता है। आइए इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं। यहाँ पर हमें दोस्तों क्वेश्चन दिया है, छह से सात बजे के मध्य घड़ी की दोनों सुइयाँ कब लंबवत होंगी? कब लंबवत होंगी मतलब कब 90 डिग्री बनाएँगे। अब इसे निकालने के लिए ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर हमारी ट्रिक तो वही होगी, पर उसे अप्लाई करने से पहले थोड़ा सा हमें और सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे, आइए देखते हैं। हमें समय दिया है छह से सात, तो वही करना क्या है, छोटा वाला समय लेना है और उसका कोण। तो यहाँ पर छह बजे दिया है, उसका हम कोण ले लेते हैं 180 डिग्री। अब यहाँ पर करना क्या है, आपको 180 डिग्री को दो बार लेना है, जिसमें हम एक बार क्या करेंगे 90 डिग्री माइनस और एक बार क्या करेंगे 90 डिग्री प्लस, क्योंकि लंबवत कितनी बार होती है एक घंटे में, दो बार। तो वो दोनों समय कैसे निकलेंगे, एक बार हम 90 डिग्री को माइनस करेंगे और एक बार हम 90 डिग्री को क्या करेंगे दोस्तों, प्लस। क्लियर है? तो आइए माइनस करके देख लेते हैं। यहाँ पर 180 डिग्री में से 90 चले गए तो कितना बचा दोस्तों 90। अब यहाँ पर ये जो 90 डिग्री बचा है हम इसे भाग देंगे किससे, ग्यारह बटे दो से। तो अल्टीमेटली यहाँ पर यह वापस बन जाएगा 180 डिग्री बटे ग्यारह, ग्यारह से इसको काट लेते हैं, ग्यारह एकम ग्यारह बचे कितने सात, ग्यारह छंके छाछठ बचे कितने चार। आइए इसे लिख लेते हैं, सोलह सही चार बटे ग्यारह। कहने का मतलब छह बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर पहला 90 डिग्री बनेगा छह से सात के बीच में, और दूसरा कब बनेगा तो आइए दूसरा भी निकाल लेते हैं। यहाँ पर ये जीरो, ये सात और ये दो, तो कितना आ गया यहाँ से 270। अब इस 270 को हम दोस्तों का ऐसे भाग देंगे रिलेटिव स्पीड से, मतलब ग्यारह बटे दो से भाग देंगे। तो यहाँ पर ये क्या बन गया दोस्तों 540 बटे ग्यारह। आइए ग्यारह से काट लेते हैं, ग्यारह चौक चौवालीस बचे कितने दस, ग्यारह नमा के निन्यानवे कितना बचा एक। कैसे लिखेंगे दोस्तों इसे, उनपचास सही एक बटे ग्यारह। क्लियर है? तो दूसरा 90 डिग्री दोस्तों कब बनेगा, छह बजकर उनपचास सही एक बटे ग्यारह मिनट पर। समझ में आया सभी को दोस्तों 90 डिग्री कैसे निकालना है, एक बार 90 डिग्री माइनस करना है छोटे वाले समय और उसके कोण में से, और एक बार 90 डिग्री प्लस करना है। क्लियर है? आइए एक एग्जांपल और देख ले ताकि आपके सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएं। चलिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है, चार से पांच बजे के मध्य घड़ी की दोनों सुइयां कब कब लंबवत होंगी? कब कब लंबवत होंगी हमें दोनों समय बताना है। आइए सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों बताइए, छोटा वाला समय लेंगे चार और उसका एंगल ले लेंगे कितना 120 डिग्री। एक बार क्या कर देंगे दोस्तों इसमें एक बार 90 डिग्री माइनस और एक बार इस 120 में क्या करेंगे 90 डिग्री प्लस। आइए पहले माइनस कर लेते हैं तो कितना बचा 30 अब इस तीस को क्या करेंगे दोस्तों? रिलेटिव स्पीड से भाग दे देंगे तो कितना बन जाएगा? साठ बटे ग्यारह ग्यारह से काट लो, ग्यारह पंजे पचपन, कैसे लिखेंगे इसे? पांच सही पांच बटे ग्यारह। कहने का मतलब चार बजकर पांच सही पांच बटे ग्यारह मिनट पर घड़ी की सुइयां पहला 90 डिग्री बनाएंगी। आइए दूसरा निकाल लेते हैं। ये हो गया जीरो, ये हो गया वन और ये हो गया टू, दो सौ दस। अब इस 210 को दोस्तों हम काय से भाग देंगे? ग्यारह बटे दो से। ग्यारह बटे दो से भाग दिया तो ये कितना बन जाएगा? चार सौ बीस बटे ग्यारह। ग्यारह से काट लेते हैं दोस्तों, ग्यारह या तैतीस, कितने बचे? नौ और ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, कितने बचे? दो। कैसे लिखेंगे दोस्तों इसे? अड़तीस सही दो बटे ग्यारह, या बोल सकते हैं चार बजकर अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट पर दूसरी बार 90 डिग्री बनेगा। कब से कब तक? चार से पांच के मध्य में, बीच में। क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट पर हमारे। अब यहाँ पर दोस्तों अगले कंसेप्ट पर बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं, 90 डिग्री ये जो नब्बवत है इसके क्वेश्चन जो है वो स्प्लिट करके भी पूछ सकते हैं एग्जाम में। क्या यहाँ पर हमसे पूछ सकता है कि चार बजे से लेके आप साढ़े चार बजे तक का बताइए कि कब 90 डिग्री बनेगा। तो यदि हमसे पूछा गया कि चार से साढ़े चार के मध्य में 90 डिग्री कब बनेगा तो हम ये वाला समय बता देंगे, मतलब चार बजकर पांच सही पांच बटे ग्यारह मिनट। और यदि हमसे पूछेगा कि साढ़े चार से पांच बजे के मध्य 90 डिग्री कब बनेगा तो हम ये वाला समय बता देंगे, चार बजकर अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट। क्लियर है? जब हम दोस्तों इस चैप्टर की प्रैक्टिस करेंगे तब मैं आपके लिए इस टाइप के क्वेश्चंस लेके आऊंगा। ठीक है, यहां तक सभी को समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे अगले कंसेप्ट पर। फ्रेंड्स हमारा अगला कंसेप्ट है संरेखीय परंतु विपरीत दिशा में, या इसे 180 डिग्री भी कहा जाता है। संरेखी मतलब एक ही रेखा में और विपरीत दिशा में। जैसे यहाँ पर देखिए ये छह बज रहा है तो दोनों कांटे कैसे हैं, एक दूसरे के अपोजिट हैं, मतलब कैसा निर्माण कर रहे हैं, 180 डिग्री का निर्माण कर रहे हैं या बना रहे हैं। यहाँ पर समथिंग आठ दस हो रहा है तो यहाँ पर भी कैसा बन रहा है एंगल 180 डिग्री, तो इसी पे बेसिस क्वेश्चन आते हैं। इसी प्रकार से दोस्तों इसमें भी था, जिसे हमने अभी ओवरलैप पढ़ा, परपेंडिकुलर पढ़ा, तो यहाँ पर 180 डिग्री में भी कुछ कंडीशन अप्लाई होती है कि एक घंटे में 180 डिग्री कितनी बार बनता है, एक बार, और 12 घंटे में कितनी बार बनता है, 11 बार। क्लियर है सभी को? चलिए इसके क्वेश्चन देख लेते हैं, कैसे लगाना है, कैसे निकालना है, बिल्कुल सिंपल है। फ्रेंड्स जैसे हम यहाँ पर दिया है सात से आठ बजे के मध्य घड़ी की दोनों सुइयां कब संरेखीय परंतु विपरीत दिशा में होंगी। संरेखीय मतलब एक ही रेखा में परंतु कैसा विपरीत दिशा, मतलब क्या पूछा है हमसे 180 डिग्री कब बनाएंगे, कब से कब तक, सात से आठ के मध्य में। तो आइए इसे भी निकाल लेते हैं। अब यहां पर दोस्तों क्या है, दो कंडीशन अप्लाई होंगी।
दो कंडीशन कौन सी? यदि दोस्तों आपको समय छह बजे के पहले का समय दिया हो तो हम उसमें क्या करेंगे? 180 डिग्री प्लस करेंगे। और यदि दोस्तों छह बजे के बाद का समय यदि दिया है तो हम उसमें 180 डिग्री क्या करेंगे? माइनस करेंगे। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। यदि छह बजे से पहले का समय दिया है तो क्या करेंगे? 180 डिग्री प्लस, और यदि छह बजे के बाद का समय दिया है तो क्या करेंगे? 180 डिग्री माइनस। अब जैसे हमें यहाँ पर क्या दिया है, छह बजे के बाद का समय, तो सात से आठ के बीच निकाल लेते हैं। करना क्या है दोस्तों, छोटा वाला समय लेना है और उसका कोण, तो सात बजे का कोण कितना, 210 डिग्री। अब छह बजे के बाद का समय है तो क्या करेंगे, 180 डिग्री इसमें से माइनस कर लेंगे। आइए माइनस कर लेते हैं, जीरो, यहाँ पर कितना बचा, थ्री। क्लियर है सभी को? अब इस दोस्तों तीस में हम काय का भाग दे लेंगे, रिलेटिव स्पीड का, ग्यारह बटे दो का। बस अब यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। इस दो को हम ऊपर ले जाते हैं, साठ हो गया, साठ को भाग देते हैं ग्यारह से, ग्यारह पंजे पचपन। कैसे लिख लेंगे दोस्तों इसे, पांच सही पांच बटे ग्यारह। तो कहने का मतलब सात से आठ के बीच में घड़ी की दोनों सुइयां संरेखी होंगी, परंतु विपरीत दिशा में कब, सात बजकर पांच सही पांच बटे ग्यारह मिनट पर। क्लियर है सभी को, समझ में आया? आइए इसका एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं ताकि आपको इसकी पूरी चीजें क्लियर हो जाएं। चलिए चलते हैं हमारे एक और एग्जाम्पल पर। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें अगला क्वेश्चन दिया है, चार से पांच बजे के मध्य घड़ी की दोनों सुइयां कब संरेखी परंतु विपरीत दिशा में होंगी। ठीक है, वही पूछा है हमसे, 180 डिग्री, उसी का एग्जाम्पल लिया है हमने। दोस्तों यहाँ पर हमें चार से पांच बजे का समय दिया है, मतलब छह बजे के पहले का समय दिया है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर 180 डिग्री को प्लस करेंगे। किसमें, छोटा वाला समय ले लेते हैं चार और उसका कोण ले लेते हैं 120 डिग्री। अब इसमें क्या करेंगे, 180 डिग्री प्लस करेंगे क्योंकि छह बजे के पहले का समय दिया है। तो यहाँ पर आ गया जीरो, यहाँ पर भी आ गया जीरो, यहाँ पर आ जाएगा क्या, तीन। अब ये जो दोस्तों 300 आया है, जी हाँ बता दीजिए क्या करेंगे, इसे ग्यारह बटे दो से भाग दे लेंगे, दो ऊपर चला जाएगा, कितना बन गया 600, भाग दे लो ग्यारह से, ग्यारह पंजे पचपन बचे पांच, ग्यारह चौक चौवालीस बचे कितने छह। इसे कैसे लिख लेंगे दोस्तों, 54 इंटीजर सिक्स बाय इलेवन, है ना, या फिर इसे बोल सकते हैं चार बजकर चौपन सही छह बटे ग्यारह मिनट पर घड़ी की दोनों सुइयां चार से पांच बजे के मध्य क्या होंगी, विपरीत दिशा में होंगी या 180 डिग्री बनाएंगी। क्लियर है सभी को? तो दोस्तों यहाँ तक थे हमारे कंसेप्ट। एक कंसेप्ट और बचा हुआ है हमारा, घड़ी का तेज और धीमा होना, तो उसे मैं आपको प्रैक्टिस शीट में बताऊंगा, प्रैक्टिस वाले वीडियो में, क्योंकि उसमें लगेंगे हमारे साथ क्वेश्चंस, तो क्वेश्चन के साथ में मैं आपको वो चीज क्लियर करा दूंगा। तो यहाँ तक दोस्तों आपको यदि समझ में आया हो, मेरी बताई गई ट्रिक्स आपको यदि पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। हम इसी प्रकार से सभी चैप्टरों को अच्छे से और ध्यान से पढ़ेंगे। यदि आपने यहाँ पर ये सारे जितने मैंने आपको ट्रिक्स और कंसेप्ट बताए हैं, यदि आपने ये सभी पढ़ लिए तो आपके घड़ी के मोस्टली सभी क्वेश्चंस एग्जाम में सॉल्व हो जाएंगे और हमारे आने वाले प्रैक्टिस सेशन में भी आपको सभी क्वेश्चंस जल्दी से जल्दी मेरे साथ में आप लगा लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में प्रैक्टिस सेशन के साथ में। चलिए, जय हिंद।